नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका यूपी एक्सप्रेस न्यूज चैनल पे। मैं हूं सारिका सक्सेना और कार्यक्रम आप देख रहे हैं जानिए अपना राशिफल। शुरुआत करते हैं आज के वैदिक पंचांग से। कल है दिनांक 8 जनवरी 2023, सॉरी माफ कीजिएगा, आज है दिनांक 8 जनवरी 2023, दिन बुधवार, विक्रम संवत दो हजार उन्यासी, शक संवत 1944, अयन उत्तरायण, शिशिर ऋतु फागुन का महीना, कृष्ण पक्ष की तृतीय तिथि है जो 9 फरवरी प्रातः छह बजकर तेईस मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात लग जाएगी चतुर्थी तिथि। पूर्व फाल्गुनी जो रहेगी रात्रि आठ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात लग जाएगी उत्तर फाल्गुनी। अतिगंड योग है जो शाम को चार बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा और उसके पश्चात लग जाएगा सुकर्मा योग। राहु काल जो है हमारा वो दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट से दोपहर दो बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। अब बात करते हैं आज के दैनिक राशिफल की और शुरुआत करते हैं हम अपनी मेष राशि से। आज का दिन आपके लिए उतार चढ़ाव भरा रहेगा। सुबह से ही किसी अपने रुके हुए कामों को लेकर भागदौड़ बनेगी और आज आपको कार्यक्षेत्र में एक से अधिक आय स्रोतों से धन प्राप्ति होती दिख रही है और कुछ बेवजह चिंता भी आपको हो सकती है जिसकी वजह से आपका ध्यान काम से हट सकता है और आपके अपने क्रोधी स्वभाव के कारण आज परिवार के किसी सदस्य के साथ आपका मतभेद हो सकता है। अब बात करते हैं हम अपनी दूसरी राशि वृष राशि की। वृष राशि के लिए आज का दिन रुका हुआ धन मिलने से आपकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा और आज किसी अजनबी से आपकी मुलाकात भी होगी। आज आप अपने man ki baat किसी से भी साझा ना करें वरना आपको समस्या हो सकती है और आपकी किसी नए काम के प्रति भी रुचि आज जागृत होगी और आपका कोई छुपा हुआ टैलेंट भी आज बाहर आ सकता है। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन काम के सिलसिले में बहुत अच्छा रहेगा। कोई संपत्ति संबंधी विवाद यदि कानून में चल रहा था तो उसमें जीत भी आपको आज मिल सकती है और परिवार के किसी सदस्य की भी आप आसानी से मदद कर पाएंगे। गृहस्थ जीवन जी रहे लोगों के जिंदगी में थोड़ा सा उतार चढ़ाव बना रहेगा और कार्यक्षेत्र में यदि पहले से कोई गलती है तो आप उसे आज छुपा सकते हैं, लेकिन आपके ऊपर आज काम का बोझ रहने के कारण थोड़ा सा आप परेशान होंगे। अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन चिंताग्रस्त रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में अकस्मात गिरावट के कारण आपको चिंता बनी रहेगी और आपका कोई मित्र आपके लिए कोई उपहार भी ला सकता है और मांगलिक उत्सव में भी आज आप शामिल हो सकते हैं और कुछ नवीन स्रोतों से आज आपको आय प्राप्त होती दिख रही है। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन उन्नति दिलाने वाला है। जो लोग नौकरी में कार्यरत है उन्हें तरक्की मिलती दिख रही है और जो लोग विदेशों में आयात निर्यात का व्यवसाय करते हैं उन्हें कोई बड़ी डील फाइनल करने से पहले करने का मौका मिलेगा, लेकिन आज आप उसको थोड़ा सोच समझकर साइन करें।
और अब हम बात करते हैं मात और माता पिता से आज यदि आप कोई मदद मांगेंगे तो भी आस, आसानी से आपको मिलेगी। और अब हम बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन मध्यम रूप से फलदायक देने वाला रहेगा। कुछ बेवजह के खर्चे आपके लिए समस्या लेकर आएंगे और कार्यक्षेत्र में कुछ शत्रुओं की चाल को आपको समझना होगा। आर्थिक स्थिति को लेकर यदि आप परेशान हैं तो वो बेहतर होगी और संतान से किसी किए हुए वादे को आज आपको पूरा करना ही होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। आज के दिन खुशियों भरा रहेगा। गृहस्थ जीवन में किसी बात को लेकर समस्या आ सकती है और आप अपने मन के विचारों के अपने अधिकारियों को प्रसन्न करेंगे और संतान आज आपको कोई खुशखबरी दे सकती है। और आज कुछ ऐसे रसूखदारों से जो आपकी मुलाकात होगी जो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की और वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा? वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन रुके हुए कार्यों को समय से पूरा करने वाला होगा और परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर आप अपनी इच्छा भी जाहिर कर सकते हैं, अपने man ki baat कर सकते हैं और कोई रुका हुआ काम आज पूरा ही हो जाएगा। और जीवन साथी का सहयोग सानिध्य भी मिलेगा और यदि किसी नए काम को आजमाने की आप सोच रहे हैं तो उसमें भी आप पूरा कर सकते हैं। और हम बात करते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि वालों के लिए आज का दिन बाकी दिनों की तुलना में तो बेहतर होगा। कुछ खर्चे बढ़ेंगे, कुछ इनकम ठीक ठाक होने से टेंशन फ्री रहेंगे और घर में आप वरिष्ठ सदस्यों के साथ किसी मांगलिक कार्यक्रम में शामिल होने की चर्चा भी कर सकते हैं। भाई बहनों से रिश्तों में चल रही अनबन दूर होगी और एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। और अब हम बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा और अपने साथ साथ आप औरों का भी भला अवश्य करेंगे। आप अपने साथियों के साथ बैठकर समय व्यतीत करने से अच्छा है कि आप काम में ध्यान लगाएं जिससे आपको फायदा हो। और गृहस्थ जीवन में किसी बाहरी व्यक्ति के कारण लड़ाई झगड़ा पनप सकता है, तो बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। किसी बाहरी व्यक्ति के कारण अपने जीवन को परेशान मत करिए और परिवार का सहयोग रहेगा और किसी से भी कोई झूठा वादा कभी मत करिए। और अब हम बात करेंगे अपनी अगली राशि की यानी कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों के लिए दिन खुशियों भरा रहेगा और किसी मित्र की ओर से कोई अच्छी बात आज आपको सुनने को मिल सकती है। यदि किसी से आपने वादा किया है तो उसको जरूर पूरा करें और किसी संपत्ति की खरीदारी करने जा रहे हैं तो उसके हर पहलू को, चल अचल पहलुओं को जांच ले। और अब हम बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है और कार्य क्षेत्र में आपके साथी भी आपके काम में पूरा साथ देंगे। यदि आप किसी बात को लेकर लंबे समय से परेशान चल रहे तो वो भी दूर होगी और किसी काम के पूरा न होने से मित्र से मदद मांगनी पड़ेगी और प्रेम जीवन में जी रहे लोग अपने साथी के व्यवहार से थोड़ा सा परेशान होंगे। तो ये था हमारा दैनिक राशिफल। अब हम बात करते हैं उनकी जिनका है आज जन्मदिन। जिनका आज जन्मदिन है उनको हार्दिक शुभकामनाएं हमारी तरफ से और हमारे चैनल की तरफ से।
दिनांक 8 तारीख को जन्मे व्यक्ति का मूलांक भी होगा 8 और इस दिन के जन्मे व्यक्ति होते धीर, गंभीर, परोपकारी और कर्मठ और वाणी के कठोर, स्वर्ग के उत्र हो, उग्र होते हैं और आप भौतिकवादी होते हैं और अद्भुत शक्तियों के मालिक भी होते हैं। आपका जो ग्रह है वो सूर्य पुत्र शनि से संचालित होता है और ये जो ग्रह है इस मूलांक के जो लोग हैं उनके ऊपर शनि की तरह थोड़ा सा विचार होता है। आप अपने जीवन में जो भी कुछ करते हैं उसका एक मतलब होता है और कई बार आपके कार्यों का श्रेय दूसरे लोग भी ले जाते हैं। आपके मन की था पाना कठिन होता है और आपको जो सफलता होती है वो अत्यंत ही संघर्ष के बाद प्राप्त होती है। आपके लिए शुभ दिनांक क्या है? 8 17 26। शुभ अंक है 8 17 26 35 44। शुभ वर्ष है 2024 और 2042। आपके इष्ट देव है हनुमान जी और शनि देवता और आपका शुभ रंग है काला, गहरा नीला, जामुनी। अब हम ये जानते हैं कि कैसा रहेगा आपके लिए ये वर्ष। तो व्यापार व्यवसाय की स्थिति उत्तम रहेगी। नौकरी पेशा व्यक्ति प्रगति पाएंगे। बेरोजगार प्रयास करेंगे तो इस वर्ष आपको रोजगार मिलने में सफलता हासिल होगी और जो अभी तक कार्य आपके बाधित थे वो भी पूर्ण होंगे और इसमें भी आप सफल होंगे। राजनीतिक व्यक्ति भी समय का सदुपयोग कर लाभान्वित होंगे। शत्रु वर्ग प्रभावहीन होगा और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी ये वर्ष आपके लिए अनुकूल है। तो ये था हमारा आज का दैनिक राशिफल और जन्म संबंधी सूचनाएं। आप सब जिसको जन्मदिन की बधाई देना चाहते हैं या वैवाहिक वर्षगांठ की बधाई देना चाहते हैं तो हमारे कमेंट्स बॉक्स में आकर हमें बताएं ताकि आपकी शुभकामनाएं आपके शुभचिंतकों तक पहुंच सके। आज है पूजा जी की विवाह की वर्षगांठ, तो हमारे चैनल की तरफ से और हमारी तरफ से पूजा जी को विवाह की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आपका और आपके पति का जीवन खुशमय हो, सुख और शांति पूर्वक बीते। तो अब हमारे चैनल के साथ बने रहे और देखते रहे कार्यक्रम और समाचार, और हमें दीजिए इजाजत। कल फिर इसी समय आपसे होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.